ये है दैनिक प्रातःकाल का डिजिटल एडिशन pratahkal live.
राजस्थान में पहला पूर्ण बजट पेश करने से पहले प्रदेश की भजनलाल सरकार ने बीजेपी संकल्प पत्र में किए गए एक और वादे को पूरा कर दिया है। इसका फायदा सीधे तौर पर महिलाओं को होने वाला है, क्योंकि राज्य सरकार ने थर्ड ग्रेड टीचर भर्ती के बाद अब पुलिस भर्ती में महिला आरक्षण को बढ़ाने का ऐलान किया है, जो महिलाओं के लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। वर्तमान में राजस्थान पुलिस डिपार्टमेंट में महिलाओं की संख्या सिर्फ 10 फीसदी है। इसकी संख्या को बढ़ाने के लिए प्रदेश सरकार ने पुलिस भर्ती में महिला आरक्षण को 30 फीसदी से बढ़ाकर 33 फीसदी कर दिया है। इससे पहले मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती में महिला आरक्षण 30 प्रतिशत से बढ़ाकर 50 प्रतिशत तक करने की घोषणा की थी, जिसके बाद से प्रदेश की महिलाओं में उत्साह का माहौल है। प्रदेश में तृतीय श्रेणी शिक्षकों के दो लाख सत्तर हजार से अधिक पद हैं। इनमें करीब साठ हजार पद खाली हैं, जिनमें भर्तियां होनी बाकी हैं। प्रदेश में अगर साठ हजार थर्ड ग्रेड शिक्षक की भर्ती हो तो तीस हजार पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। दरअसल राज्य सरकार का फोकस महिलाओं से संबंधित योजनाओं पर ज्यादा है। इससे पहले सरकार ने उज्ज्वला योजना की लाभार्थियों को 450 में सिलेंडर देने का फैसला लागू कर चुकी है और अब शिक्षा के क्षेत्र में घोषणा और फिर पुलिस भर्ती में महिलाओं का आरक्षण कोटा बढ़ाने से महिलाएं काफी उत्साहित हैं। 10 जुलाई को भजनलाल सरकार अपना पहला पूर्ण बजट पेश करने जा रही है, जिसमें महिलाओं के लिए कई बड़े ऐलान हो सकते हैं।